Paris Olympics 2024 3 अगस्त को इस टूर्नामेंट से, इस मेगा इवेंट से शूटिंग में एक और मेडल की उम्मीद थी। अभी तक शूटिंग में तीन मेडल आ चुके हैं, जिनमें से दो Manu Bhaker लेके आई। तीन अगस्त को भी वो एक्शन में थी और अपने पेट इवेंट में 25 मीटर Air Pistol इवेंट में यहाँ से लगा था कि मनु के नाम एक और मेडल होगा, वो हैट्रिक लगाएंगी, लेकिन शूट आउट में या shoot off में ही कह लीजिए, वो Major Veronika से दो शॉट्स कम हिट करके पीछे रह गई और इस चक्कर में वो fourth नंबर पे फिनिश कर पाई और मेडल की जो उम्मीद थी एक बार फिर से वो रह गई। आ, इससे मुझे एक चीज़ याद आती है, एक बात कही थी मनु ने स्पोर्ट्स स्टार से कि अगर मैं एक और मेडल ना ला पाई तो प्लीज़ डिसअपॉइंट मत होइएगा, क्योंकि मनु ऑलरेडी शूटिंग में दो मेडल लेके आ चुकी है India के लिए, दो ब्रॉन्ज जीते जो किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था, वो भी अपने आप में एक बड़ी बात है।
हाँ, बड़ी बात है, लेकिन ये पिस्टल शूटिंग का जो ये हिस्सा है रैपिड फायर वाला, इसमें कुछ कह नहीं सकते आप, क्योंकि आपके हाथ में ज़्यादा चीज़ें होती नहीं हैं। आप पांच राउंड आपको शूट करने होते हैं बैक टू बैक, और उसमें क्या होगा ये कोई नहीं जानता, क्योंकि बस ज़रा सी आपका टारगेट से हल्का सा आप एक मिलीमीटर भी इधर उधर गए तो आपको पॉइंट्स नहीं मिलते हैं। टेन पॉइंट टू या उससे ऊपर आपको शूट करना ही पड़ता है, यानी आपका हर शॉट परफेक्ट होना चाहिए। आप पाँच के पाँचों शॉट अगर आप परफेक्ट मार पाएंगे तो आपके लिए बेस्ट रहेगा। लेकिन यहाँ पर हल्की सी गड़बड़ हुई। मनु लगातार टॉप थ्री में चल रही थी, बल्कि दूसरे नंबर पर भी थी काफ़ी देर तक, लेकिन लास्ट में जब shoot off का टाइम आया तो वहाँ पर हल्का सा गड़बड़ हुआ। लेकिन फिर समस्या हुई कि टेन पॉइंट टू से नीचे का कुछ भी काउंट नहीं होता इसमें।
एक बात बताइए कि जैसे Air Pistol था, ठीक, टेन मीटर वाला, उसमें आपके पास एक चीज़ हम देख रहे थे कि जब ये पूरे मैचेस चल रहे थे एक बैरिकेडिंग लगा रखी थी, वो किस लिए होती है?
आ, ये वाली इंडोर में हो रही थी, वो वाली आउटडोर में हो रही थी, तो इसकी वजह से भी हो सकता है। ये आ, वाला फॉर्मेट इंडोर है तो इसमें हवा का ज़्यादा अंतर आता नहीं, और आ, उसका एक कारण ये भी हो सकता है कि जब आप फायर करते हैं तो शेल्स जो छिटकते हैं वो इधर उधर दूसरे एथलीट्स को लग के उनका ध्यान भंग कर सकते हैं, तो इससे बचने के लिए भी कोशिश की जाती है कि बीच में एक बैरियर है।
और पच्चीस मीटर ऑब्वियसली दस मीटर पच्चीस मीटर में डिफरेंस होता है, लेकिन हमने ये चीज़ देखी थी कि अ, दस मीटर में आपके पॉइंट्स काउंट होते थे, टेन पॉइंट टू का शूट कर रहे हैं आप, नाइन पॉइंट नाइन का शूट कर रहे हैं, तो उस चीज़ का डिफरेंस होता था। जो मिक्स टीम में bronze medal आया था उसमें यही हुआ था कि कोरिया ने जो इंडिविजुअल गोल्ड जीता था, जिस, अ, कोरियन शूटर ने, वो नाइन पॉइंट नाइन के टारगेट्स लगा रही थी, लेकिन मिक्स टीम में उनके टारगेट्स जो है वो कम हो गए, वो नाइन पॉइंट नाइन हो गए, जो इंडिविजुअल में टेन पॉइंट था। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे आपको टेन पॉइंट टू के आसपास ही शूट करना है।
टेन पॉइंट टू या उससे ऊपर शूट करना, आसपास शूट करके भी कोई फ़ायदा नहीं है। अगर टेन पॉइंट टू या उससे ऊपर आप शूट नहीं कर पाते हैं तो वो फेल गिना जाता है। ग्रीन और रेड लाइट्स जो भी जलती हैं, अगर आप टेन पॉइंट टू से बाहर जा रहे हैं तो रेड लाइट हो जाती है, अगर टेन पॉइंट टू या उससे ऊपर है तो ग्रीन लाइट होती है। जितनी ग्रीन लाइट्स उतने आपको पॉइंट्स मिलते हैं।
मतलब ये इवेंट और ज़्यादा मुश्किल है क्योंकि आपको उतने ही एरिया पे टारगेट करना है, उसके बाहर उसके ऊपर ऊपर नीचे कुछ पॉइंट्स कैलकुलेट नहीं होंगे कि नाइन पॉइंट नाइन आपने शूट कर दिया तो उसके बाद आपको फ़ायदा हो जाएगा कि अगला आपने टेन पॉइंट सेवन कर दिया।
इसमें आपको वही या वाक्य याद रखना होता है, nobody is perfect, I am nobody.
अगर आप परफेक्ट नहीं है तो फिर ये इवेंट आपके लिए नहीं है। आ, Manu काफ़ी देर तक परफेक्ट रही, लेकिन अंतर जब इतना छोटा सा हो तो वहाँ पे दिक्कत हो जाती है। और कोई बात नहीं, वेल फॉट Manu, Manu ने बहुत बढ़िया खेला। और पर्सनली कुछ ही हारें सेलिब्रेट करता हूँ मैं, उनमें से एक है ये, क्योंकि Manu लास्ट तक टिकी रही। और फिर जब आप शूट ऑफ में जाते हो तो फिर आपके हाथ में ज़्यादा कुछ बचता नहीं है, क्योंकि एक गलत शॉट, एक 10.2 से दूर का शॉट और सब कुछ खत्म हो गया। Major Veronika के साथ भाग्य रहा। हमने देखा स्कोरिंग में Manu Bhaker एक लंबे वक्त तक उनसे ऊपर रही। फिर कमेंटेटर भी बीच में कंफ्यूज हुए कि शूट ऑफ में Manu नहीं जा रही, उनको लगा कि bronze medal confirm हो गया, इतना करीबी मुकाबला था, लेकिन अंत में शूट ऑफ में गया और शूट ऑफ में Manu Bhaker चूक गई। चूक गई कहना जाती होगी क्योंकि दो bronze medal लेके वो लड़की लौट रही है जो आज तक कोई कर नहीं पाया था। तो वेल प्लेड Manu Bhaker, बड़ा अच्छा लगा आपको देखकर। और ये
एक चीज़ ये भी थी कि Manu Bhaker, जैसा आपने बोला, लगातार नंबर तीन नंबर दो पे चल रही थी, सेवन स्टैंडिंग स्टैंडिंग तक वो नंबर दो पर थी और उसके बाद Major Veronika जब Manu के साथ शूट ऑफ में आई तो उससे पहले जो Major Veronika ने शूट्स किए थे वो काफ़ी मिस हो रहे थे, लेकिन जैसे ही वो शूट आउट में आई तो Manu के साथ मैच एकदम बराबर का हो गया। एक बार को ऐसा लगा कि Manu लीड में आ गई थी पहले पॉइंट के साथ जब उन्होंने मिस किया था Major Veronika ने।
हाँ लगा था, लेकिन आ, ये है कि Major Veronika हो गई या फिर और बाकी जो शूटर्स जो भी खेल रही थी, आ, एक हल्का सा आपको प्लस पॉइंट प्लस माइनस हो जाता है। कई बार प्रेशर में होता है ना कि आप चूक जाते हैं, तो खैर जाती होगी यार, Manu को चूकना कैसे कह सकते हैं, दो bronze medal किसी ने अचीव नहीं किया। इस इवेंट में ज़्यादा उम्मीद थी क्योंकि ये उनका पेट इवेंट है, इसलिए मैं आपकी निराशा समझ सकता हूँ गरिमा। आ, लेकिन आ, हमारी लड़की बहुत अच्छा खेल के आ रही है और हमें सेलिब्रेट करना चाहिए। और उम्मीद है कि अभी तो सिर्फ 22 साल की हैं, शूटिंग में तो आप 70-80 जब तक आपकी आंखें खुल रही हैं, हाथ कांप नहीं रहे हैं, तब तक आप खेल सकते हैं। अभी काफ़ी सारे मेडल्स Manu लेकर आएंगे।
टर्की वाले शूटर ही याद दिला दीजिए, इक्यावन साल के हैं।
हाँ, एक वो तो खैर उनकी आर्मी में भी काम कर चुके हैं, उनकी जो आर्मी की सहायक विंग है जो इंटरनल सिक्योरिटी वगैरह देखती है, तो उनकी तो आदत है। खैर उन्होंने कहा भी था बाद में, शायद कहीं मैंने पढ़ा कि आ, मैं आई पैचेज के साथ या फिर ब्लर वाले लेंसेज के साथ नहीं खेल पाता हूँ, मुझे दोनों आंखें खुली चाहिए। और वो शूटिंग का तरीका जहाँ तक मैंने पढ़ा है, आ, ये मिलिट्री पुलिस या फिर इस तरीके की एक्टिव कॉम्बैट में जो लोग होते हैं उनको पसंद आता है, क्योंकि दोनों आंखें खुली होती है तो आप ज़्यादा एरिया कवर कर पाते हो और आप मूविंग टारगेट्स को आसानी से शूट कर पाते हो।
बिल्कुल, लेकिन कोई बात नहीं, एक मेडल चूक गई Manu Bhaker एक मेडल से, लेकिन दो मेडल्स उन्होंने अपने नाम करे हैं 10 metre individual air pistol event में और 10 मीटर mixed इवेंट में Air Pistol. हैट्रिक नहीं लगी, लेकिन दो मेडल लाने वाली पहली महिला एथलीट या ओवरऑल पहली भारतीय एथलीट।
पहली भारतीय एथलीट नॉर्मन प्रिचर्ड को ना मैं भारतीय मानता हूँ ना आईओसी मानती है।
पहली भारतीय एथलीट बन गई हैं जो एक इवेंट में, एक ओलंपिक्स में दो मेडल्स लेके आई है। लेकिन इससे अलग थोड़ा सा और डिस्कशन,
पहली पहली भारतीय हैं जो किसी भी ओलंपिक्स के तीन फाइनल्स में खेली एक ही एडिशन में। इससे पहले सिर्फ बिंद्रा बिंद्रा खेले थे, लेकिन वो तीन अलग अलग ओलंपिक्स में खेले थे।
ये भी ये भी ऐड ऑन कर लीजिए।
ये लड़की आपकी एक ओलंपिक में तीन फाइनल्स खेल के आ रही है, तो ये मॉन्यूमेंटल अचीवमेंट है। मुझे लगता है कि ये उन्नीस सौ तिरासी के वर्ल्ड कप से बड़ा है।
और हर इवेंट में ऐसा परफॉर्म करना कि आप मेडल के लिए ही आए हो, आप यहाँ से जीत के ही जाओगे।
हाँ, और वो भी तब जब टोक्यो के बाद क्या कुछ नहीं कहा गया था। जो सीजनल फैंस हैं जो चार साल में एक बार जागते हैं, उन्होंने क्या कुछ नहीं कहा कि कुछ नहीं हो पाता, ऐसे नहीं वैसे नहीं, पिस्टल कैसे मल फंक्शन कर सकती है।
आपने क्या कहा था?
मैंने कुछ नहीं कहा था क्योंकि मुझे पता था
नहीं, आपने टूर्नामेंट इवेंट शुरू होने से पहले क्या
इवेंट शुरू होने से पहले मैंने कहा था कि शूटिंग में एक भी मेडल नहीं आएगा, शूटिंग वाले फ्रॉड है। मैं एक्सेप्ट कर रहा हूँ क्योंकि जब आप लगातार ओलंपिक्स में दो ओलंपिक्स में देखिए, जब से मैं पैशनेटली ओलंपिक्स फॉलो कर रहा हूँ, आप कुछ नहीं जीत पा रहे थे। तो मतलब हो सकता है कि मैं भावुक रहा हूँ या फिर ओवर इवेल्युएट कर लिया मैंने, लेकिन मैंने कहा था और मैं इसके लिए माफ़ी भी मांग रहा हूँ क्योंकि तीन मेडल्स, दो मेडल्स आ चुके हैं, तीन मेडल्स आ चुके हैं, तीन, तीन ब्रॉन्ज आ चुके हैं।
तीन मेडल्स अभी तक तीनों उसी में ही आए।
तो हमारे शूटर्स जो हैं उन्होंने बहुत बढ़िया किया। ये आप देखिए किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया, शूटिंग में इतने मेडल्स किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किए थे, तो ये मेडल्स आए। और Manu Bhaker की जो कहानी है कमाल की है, वो भी आपको The Lallantop पर मिलेगी। आज जिस तरीके से श्रीमद् भगवत गीता की शरण में वो गई पिछले ओलंपिक्स के बाद, जसपाल राणा के साथ जो भी उनके विवाद रहे, फिर जसपाल राणा वापस आते हैं और आपको आ, दो मेडल्स जिता के जाते हैं। खैर जैसा कि गंभीर जी कहते हैं कि एक छक्के से वर्ल्ड कप नहीं जीते थे, तो सिर्फ एक कोच से नहीं जीते, लेकिन हाँ जसपाल राणा का रोल है इसमें और ये कमाल की अचीवमेंट है।
बिल्कुल, ये कमाल की अचीवमेंट है। मनु ने जो भी किया है अभी तक, दो मेडल जीते हैं, एक में रह गई, लेकिन हैट्स ऑफ, सैल्यूट है उनको, क्योंकि किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था। और भी बहुत सारे इवेंट्स आज होने हैं, Paris Olympics की सारी खबर आपको The Lallantop पे मिलती रहेगी, आप लोग देखते रहिए। और मैं थी गरिमा, ये थे सूरज, है ना?
हाँ ठीक है।
हाँ चलिए ठीक है, मिलते रहेंगे, धन्यवाद।